कि 12 से चकबती 2.0 में आवेदन शुरू हो गये हैं फिस टू में 12 से चकबती में 6 से लेकर 5 तक में सबसेट शावाल आ रहे हैं इस टॉपिक को कहा कहांसे पढ़ना एक इसलिए ये वीडियो आप सभी के लिए कापी महत्पड़ होने वाला है जो SST भी से को रखना चाहते हैं खास कर seated appearing वाले क्या करें क्या वो इस भरती परिक्षा में शम्रित हो पाएंगे या नहीं हो पाएंगे या साधिसान seated उमें जो other state की महिला है उनके लिए कितने marks होने चाहिए उनको इसमें आवेदन करने के लिए कितने mark प्रयाप्त है 82 प्लस या 90 प्लस होने चाहिए साधिसाथ subject combination मतलब भिशय का क्योंकि कई लोग इस बात को लेकर परशान है कि क्या उस भरती परिक्षा में आवेदन कर पाएंगे या नहीं अगर आवेदन कर लेंगे तो कैसे इसमें कौन-कौन से किताबे पढ़ी जाएं कि अंतिव रूप से आपका selection हो जाएं सबसे पहले अगर आप आवेदन करने जा रहे हैं तो कुछ बाते आपके लिए महत्यपूर्ण होगी तो इस पर मैं सबसे पहले चर्चा कर लूँगा फिर क्या पढ़ना है पहले इसमें जो है वह सीटेट पेपर टू पास होना जरूरी है लेकिन जो पास नहीं है क्यों आपेरिंग के लिए आपसन नहीं खुला है वही इसमें लेकिन लेट सबेर ये पोरी सम्भावना लग रही है कि निकड़ भोष्ट में यहां पर उनको भी मौका मिल सकता है मतलब अपेरिंग भीड़तियों को भी मौका मिल सकता है पॉर्म कम भरेगे लिए वीप्यस्टी उनके लिए मौके दे सकती है यहां पर सीटेट पेपर टू एसमध जो पास है वो आवेदन करें जो अपेरिंग ही इंतजार करें उनके लिए जल्द ही या विप्यसी बिहार लोगसेवा आयोग आपके लिए शुखत समाचाट जरू लेका रहेगी दूसरा सवाल यह है यह सीटेट अपेरिंग से जुड़ा सवाल जवाब को मिल गया दूसरा सीटेट अधर इस्टेट मार् क्या अभेर्थिनी क्या वो बैसी प्लश प्रावेदन कर सकते हैं बिहार के जो बिग्यप्ति है उसके आधार पर आवेदन कर सकते हैं पीछे भी आवेदन किया था पहले एक जिला में कहीं बाहर भी किया लेकिन कई जिलों में उन्हें उत्ती पत्र भी मिले हैं लेकिन यह 82 प्लस मार्क 82 नंबर अगर उसके हैं तो वह वहरती चक भरतिम आवेदन कर सकते हैं ऐसा बिग्यपति में लिखा गया है बाकि आपकी मर्जी आवेदन करें ना करें मैं यह कहूंगा आवेदन करके परिच्छा दे कर पसता ही है अगर आपको लगता है कि आवेदन करने के बा करीब हैं तो आवेदन करके अपने आपको खुद को भी जा सकते का आपके तैयारी अभी तक कितनी है बहारते चक भरती परिच्छा के लिए दूसरी बात तैयारी कैशे करें तैयारी करने के लिए सबसे पहले आपके पास समय कम बचा है यूं कह सकते हैं कि 30 दिन मोटी बात करें तो यहां पर यह पूरा प्रेपर है सटी का वह रहां बात करें सबस्क्राइब लिखने का प्रयास करूं जो अश्चा से लेकर आठ तक में आवेदन करना चाह रहे हैं उनके लिए यहां पर यह पर तीन चरणों में मतलब तीन तरह खंड में भकत है पहला अगर ह है एक यहां पास करना इस पर अपने अनर्जी मत लगाए थोड़ा वो दगर समय है तो आप इसे रिवीजन कर सकते हैं जो आप कर आएगा तीस प्रस्न तीस अंका दूसरा सेशन है जो जी के हम क्या सकते हैं यह जी के जो समजेक्ट है यह आपके लिए 40 नमबर का है इसके अंक आपके परिक्षा में जुड़ेंगे इसलिए आप इस पर मेहनत करिए क्योंकि जो असस्टी में पढ़ेंगे जैसे इतिहाज भगोल श्वमिधान और साथ जो आप असस्टी के सेशन में पढ़ेंगे वही भी साय आप यहां पर भी पढ़ सकते हैं माने आपके 40 नमब आपके असस्टी से जुड़ा हुआ है इसलिए अगर आप सब्जेक्ट पर फोकस करें के अपने असस्टी के तो आपका यह भी स्ट्रॉंग हो जाएगा जो जीएस जीके का पैटरन है जीएस जीके मैत रिजिनिंग बिहार करेंट दूसरा है सब्जेक्ट जो असी नमबर क इस असि नमबर में 4 इसे सवाल आने है, उन चारंड़ के बारे में अगर हम आप जायना चाहिए तो यहां पर घुञव हो गई, यहां पर सहरे सकते हैं, यह थिकलीज़ Śूर् 2 इसी नमबर के पूरें चैंहें सब्जेक्ट किया सकते हैं यहां सकते हैं च्जोंना कि चार् G मुटी है और काम समय में अगर आपको लगता है एंसे पूरा पड़ का त्यार कर पाएंगे तो यह काफी मुश्किल है उसके लिए चाहें तो अगर आप किसी मित्र के पास आट नोर्च ठीक है ने तो एंसे आइटे की पूरी नोर्च छह से लेकर आठ तक के परिछाओं के ल 20 नंबर वाले भी नोट सो प्लप्द है अभी माँ आपको जो सब्जेक कम्बिनेशन इस पर भी में बात करूंगा इस के लिए पर परिशान नों इस वीडियो में थोड़ा आगे तक बने रहे हैं इस पर भी मैं आपका ध्यान आकरस्त करने का प्रयाश करूंगा तो सबसे पहले हम सब्जेक्ट कम्बिनेशन वालों को खतम कर लेते हैं बता ले तो उनके वारे में तब हम चलते हैं इस असी नंबर के पूरे स्फूल से लबस पर क्या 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 आपको पढ़ना है कौन को सी टॉपिक आपके लिए महत्पून हैं भी प्यश्री के लिए सबसे पहले सब्जेक्ट वाला क्योंकि यह काफी लोग के शावाल है और आप लोग इंतजार भी कर रहे हैं कि सर इस पर हम में बता दिया ताकि हम आगे बर सेगे देखिए छह से लेकर आर्ट तक शह से लेकर आर्ट वर में अगर आप फॉर्म बना चाहते हैं बिहार में दे रहें इस पर आपके अगर असनातक अस्तर पर मने ग्रेजुएशन के तीन साल में कि नहीं दोविश्ट लोग इनमेस अगर आपने पड़ा है जिसमें से एक इतिहास हो गया भगोल हो गया राज़ीद सास्त्र हो गया और सास्त्र हो गया वारिज्जी हो गया मनो बिग् होगा है जो चलिए के लिए नहीं उनके लिए क्या होगा अगर वानिच जी के साथ आपने उसी ग्रेजुएशन में अगर आपने अर्शास्त्र पढ़े हैं अगर आप वानिच जी को मतलब विश्यों को पढ़ा है तो आप धान समझने का प्रयाश करिएगा मैं समझाना चाह रहा था कि सबसे पहले जो बिश्यक अक्रम मैंने आपको बता वो धान समझेगा शमाजी बिग्यान के लिए मतलब स्स्टी 6 से लेकर 8 वर के लिए मैं विप्यस्टी की बात कर रहा हूं 2.0 की मैं बात कर रहा हूं यहां पर भी काम के अभ्यर्थी जो है अगर वह अर्सास के साथ वानित के साथ अर्सास पड़ा है तो अभ्यर्थी आप बेदन कर पाएंगे लेकिन इसके लिए आपको सीटेट का पेपर 2 माने सीटेट सेकेंड पेपर सस्टी से पास होना अनिमार है ठीक इसके लिए मैंने वीडियो में शुरुआत में बता रखा है दूसरी बात अगर उसके अलामा कोई अभ्यर्थी कभी यह है अगर कोई अभ्यर्थी इस सब्जेक्ट का कालम में दो सब्जेक्ट हो ऐसे भी गिपति आ सकती है कि एस सब्जेक्ट भी तमाम अभ्यर्थी जिनके इन में से कोई एक सब्जेक्ट भी ग्रेजिवेशन में वह पड़ा है वह आवेदन कर सकते हैं फिलाल अभी तो आवेदन नहीं कर दखते लेकिन निकट भुष में आवेदन कर पाएंगे खुदान खासता अगर आपको आशा लगता है कि फॉर्म के डेट खतम होने वाली एक आग दिन बचे हैं और या एक दिन बचा हुआ है और आपका बिशय नहीं है दोनों एक ही मेरी राय होगी आप भर दीजेगा पर इच्छा दीजेगा हो सकता है अंत में जाते आते आपको इसके लिए मौका मिल जाए यह रिस्क लीजेगा खुद पर सोचे कर आपको लगता अगर आपके अंतरा अत्माशा कहती तो करिएगा अनिथा ना करेगा यह आपके उपर है कहीं भी कोई भी टॉपिक आपका नहीं चुटने वाला है सबसे पहले हम एसस्टी के 40 नमबर के तरफ बढ़ते हैं 40 नमबर के तरफ बढ़ेंगे उसके बाद हम तब हम आगे नए तथ्यों की तरफ बढ़ेंगे जब से पहले हम ध्यान देंगे बीपी यसी टू वाइंड जीरो के अगर हम बात करें यहां पे मैं बात कर रहा हूं स्थी यहां पे मैं 6 से लेकर 8 तक 6 से लेकर 8 वर के लिए असस्टी जो सब्जेक्ट है इस समाजी बिग्यान सोशल साइंस के नाम से आप जानते है सोशल इस्टडी भी कुछ लोग कहता है इसे इस सब्ढ़ेंगे स आप उमीद करते हैं अधर से हैं या बिहार से मुझे देख रहे हैं अगर आप हिंदी लेने जा रहे हैं यहाँ अगर आपने हिंदी लिया है तो हिंदी के लिए सबसे अच्छी है किताब लूसेंट का आपरी विजन का लेजे हिंदी के लिए लूसेंट प्राक्टिस कर सकते है और इंग्लिज के लिए भी लूसेंट है मानि हिंदी है प्लस अगर अंग्रेज लिए रखे हैं इसके लिए सबसे अच्छी किताब अगर मैं बात करूँ तो जो मुझे लगता है मेरे इसाफ से लूसेंट की оvos जी लिए है रहाँ पर इसके लिए लूसेंट ले सकते हैं वेलेज्ट बढसकते हैं ताक के लिए बेस्ट है ठीक अगरेजिकलink क्योंकि यहाँ पर 30 प्रश्ण उंगे इस प्रश्ण और क्वालिफाई करने के लिए हापको 30 पर्षेंट अर्था नौ प्रश्ण सही करने हैं केवल क्वालिफाई करना है असस्टी में दूसरे वर्विशे की तरफ चले तो दूसरा वर्विशे जो आपका कहता है वह यह कहता है यहाँ पर हम GSGK distortion प्लस इसमें गणित भी है सामानि गणित है उसके बाद तरक सक्ति जोसे वर्विशिनी के नाम से जानते हैं तरक सक्ति है प्लस current है बहर स्पेसली कोई भूम्का नहीं है फिर भी हम लोगे माल लेते हैं कि कुछ हद तक बहार इंग होगा लेकिन नाम मत के सवाल बहार जी के साथ है अगर आप अधर स्चेट से हैं तो ज़्यादा इस पर पर अपना focus ना करें अब इसमें भी हम लोग देखेंगे इस करूं तो यहां पर आपके लिए क्या क्या होगा इतिहास पढ़ना होगा इसके साथ साथ आपको भुगोल पढ़ना होगा इतिहास भुगोल हो गया जो नागरिसास के नाम से आगए पढ़ेंगे कि श्रम्विधान आपने को पढ़ना है और साथ तरा आपको पढ़ना है ठीक और साथ के साथ साथ सामान बिज्यान पढ़ना है इसमें computer भी आएगा science technology भी रहेगी सामान विज्ञान की स्रीज में उसके आगे घर हम बात करें तो विवित्तत विवित्तत में सारे आ जाएंगे ठेक इसके साथ साथ जो शी है current affair है यह भी current भी आपका जोड़ जाएगा current affair इतनी चीज आपको पढ़नी है किसके साथ इस चालिश नंबर के साथ कि इसकी पूरी जो शेल्वस है यह 40 प्रश्ण आएंगे आपके कितने आएंगे 40 प्रश्ण और इसी साथ की merit बननी है क्योंकि यह भी आपके अंतिव पढ़ना में जुणने वाला है उसके साथ एकर में करूँ यहां पर यह सब्जेक्ट है आपका सब्जेक्ट के गर में बात करूँ यहां पर तो यहां पर जो बिश्रें आएंगे सस्टी के लिए वह सबसे पहले हो गया NCRT इतिहास यह जो पूरी शिरीज होगी वह NCRT की होगी NCRT में क्या-क्या चीजें हैं पर आपको पढ़ने पढ़ने को जरुवत है पहला हो गया आपके लिए इतिहास दूसरा आपके लिए हो गया भोगोल तीसरा जो हम पढ़ने के लिए सोच रहे है वह शिविक्ष मन है नागरिक सास्तर नागरिक सास्त्र जो गया चौतरा आपके लिए हर्ज सास्त्र है वह श्रभी के लिए सस्टी जिनहोंने लिया है सब्के लिए इन सब्जेक्ट लिया है उनके लिए यह विशह कॉमन है अगर किस क्लास तक पढ़नी है तो आपको ध्यान रखना होगा यह जो पूरी सकते हैं मार्केंड बहुत सारे प्रक्टिस तैट वहां से विकर सकते हैं या इन सभी की प्रक्टिस एट की सिरीज इलरनी बिद्द दुर्गेश पर निशल को प्लद है टेलिग्राम पर कुल तक यह अप लोड हो जाएगी आप दुर्गेश सच करेंगे टेलिग्राम पर एल कल परसों तक अप्लोड कर दिजेंगे टेलिग्राम पर आप लुक टेलिग्राम को जोइन करेंगे इतिहास भगोल शंविधा नर्साथ सामान विज्यान विवित से इन से जुड़ा हुआ प्रमुक रूप से प्रश्ण बैंक की स्रीज में जाएगी जो रिविजन करने के लि प्रमुक रूप से शवाल आते हैं वह सबसे पहले प्राश्री इंतिहास में प्रमुक पुछा आता है खास कर भी प्यश्री के यह सब इलने दर्गेस के नोट्स में उसको गर एक पर रिविजन कर लेंगे तो कम समय में अब्याता तैरी कर पाएंगे अच्छा नोट्स के अगर आप हैं तो इस नंबर पर कॉले वाट्शेप करकर आप घर बैठे सभी नोट्स भी प्राफ्ट कर सकते हैं कम्प्लीट नोट्स सस्टी की आपको उप्लब्द है चाहें आप सस्टी के लिए चाहें लैंग्वेज के लिए जिए की वाली सिरीच के लिए तो यहाँ प बात करें तो समिधान से जुड़ा हुआ पूरा सवाल आपको पढ़ना पड़ेगा उसके वसाथ नागरी साथ के सेशन को भी आपको पूरी अच्छी तरह से त्यार करने पड़ेगी शामाने विज्यान में बात करो तेहां पर भी शामाने विज्यान में फिजिक्स हो गए कुछ योजनाएं हो गई माने कर्ण जुड़ा हुआ प्रमुक्तत्य करेंट फिर नामात के सवाल आते हैं अगर आपको लग रहा है कि आपको तैयारी सब्जेक्ट पर फोकस करनी है तो करेंट और करेंट और बेहार को छोड़ से कि इन दोनों से ज्यादा प्रशनो लेकिन यह सेसन जो होगा यह पुर अच्छाटी पर होगा तो थोड़ी से कम होगी इसलिए मैं इसके चैप्टर्स के नाम एक बार आपको दिखा दे रहा हूं ताकि पढ़ाई करते समयं तैयारी करते समयं आपको किसी प्रकारी कोई दिक्कत नहों किसी प्रकारी को यह श् चूज कर सकते हैं जबकि कच्छा 9-10 में आपको चूज करने का मौका मिलेगा चैन करने का सब्सक्राइब करने के साथ वीडियो को शेयर जरू करिएगा ताकि आपके साथियों तक पहुंच सके अब हम बात करेंगे कि एसस्टी के लिए महत्तपूर्ण में जो असी नंबर का है जी हां जो असी प्रस्ण जहां से आते हैं उसको हमें विशयवार कैसे पढ़ना है चलिए हम आपको लेकर चलते हैं इस दुनिया में ताकि आपके पास विशयों का पूरा शंगरा हो जाएगा तो आपको तैरी करना काफी आसान हो जाएगा अब हम आपके सामने जो ल जालते रहेगा वह हमेशा कच्छा जो है नौदस के लिए चलती है अब मुझे लग आपको साफ दिखाई दे रहा होगा अगर जीतने लोग इस सेसान में बने हैं उनको साफ एकदम असपश दिखाई दे रहा होगा अब हम आपके सामने एक एक करके क्रमवा रुप से देखना है हम लोग कच्छा च्छा के तरफ बढ़ रहा है किसकी है कच्छा च्छा की अंसे आटी है यह पूरी नोट्स इलनी बिद दुरगेश पर उपलब्द है और इसके साथ सब सीटेट की भी त्यारी कर सकते सीटेट कर आप देखिए कच्छा अच्छा अच्छा के न जोस्ता क्या है गाउं का प्रशाशन नेगर प्रशाशन ग्राविट च्छत्र में जीविका सारी च्छत्र में जूका का शंदर्व तो यह था आपका आठ अध्याए जो कच्छा च्छा के एंसे अटी में नागरी साफ्ट में पढ़ना है इसके साथ साथ यह निव इंसे नोट्स लेखा होगा इस च्छत्र के साथ निव इंसे अटी आपको मिलेगी माने जो नोट्स की सिरीज है न वहां पर आपको निव प्लस ओल्ड इन दोनों का मिला जुला पूरा पैटा नापको पढ़ने जानने को मिलने वाला है तो हमने देखा कच्छा च्छा के नागर के भगोल की तरफ जी हां अब यह है अपका कि साथ आपको दिखाई दे रहा होगा मेरी आवा सुनाए दे रहे होगी अब हम बात करते कच्छा च्छा की भगोल यह जो है यह कच्छा च्छा की इसमें सौर मंडल में प्रिथिवी गलोब और अक्छांस है मदेश अंतर प्रिथिवी की गतियां मांचित क्रिवी के परिमंडल हमारा देश भारत यह ओल्ड इनसे निव इसके साथ साथ नोट्स में ओल्ड इसे मिलेगी अगर आपके पास निसे बुक है तो पर सकते हैं इ इतिहास की निटिहास की इसमें प्रारंभी कथन क्या कभ और कहा कैसे आखेट खादे संग्रानिस में से बज़न पदन तक अरंभीक नगर क्या बताती है किताब और कब्रे राज्य राज्य नया बिच्थांशलिक तक गाउं शहर और ब्यापार नए सामराज और राज्य दस इमारतिय चित्रधा कितावे तो ये कच्छा 6 की पूरी NCIT है जो हमने पितिहाश भोगोल और नागरी सास्त के रुप में पढ़ लिया साथ आपको ये दिखाई दे रहा होगा आप इसके स्किन सॉट जरू ले लिजेगा अगर आपने नोट्स नहीं लिया है तो आप इससे नेट पे सर्च करके इसकी पीडिया नसीयाट के डाउनलोड करके भी तैयरी कर सकते क्योंकि इसके बाहर भी पेश्ची नहीं जाने वाल अब यहां पर हमारे शामने और आपके शामने आ गया है फिर से नागरिक सास्थ जो जो यह नागरिक सास्थ रहें यह कच्छा साथ का है जी हाँ कच्छा साथ कि तरह हम लोग बढ़ चुके हैं इस एटी में पहला नागरिक सास्थ समानता दूसरा अध्या है स्वास्थ में सरकार की भूम का तीसरा है राजसासन कैसे काम करता है लड़कियों लड़कियों की रूप में बढ़ा होना और तोने बदली दुनिया संसार माध्यमों को समझना हमारे आश्पास के बाजार ब सबस्केंकों कता Tube go जिमें पर कुछासाथ की तरफ चलते हैं जी हां यहां जिसमें परियांवरर्ण के दाम में नामारी पतिःवें अंदर हमारी बदलती पतिवी वाय जल मानों पर्यावरण अन्योन के रिया उसकड़बंदी छेत्र और सात्मा है रगिस्तान में जीवन यह हो गया नागरिस्तास रियो हो गया भोगोल अब हम बढ़ते हैं इतिहाश की तरव कि इतिहाश में बात करें कच्चा शाथ की इतिहाश इंसी आटी की क्योंकि यह अध्यायवार है और अध्यायात को पढ़ने को मिलने वाले प्रारंबी कतन हजार वट्सों के दारान हो परिवर्तनों की परताल राजा और उनके राजित दिल्ली के सुम्टान मुगल सामराजि इस्वर सनुदाग शित्री संस्कितियों का निर्मार तो यह था आपका इतिहाश का सेलवस तो आप यहाँ पर सकते हैं इतिहाश भगोल और नागरिश सास्त्र के क्योंकि चलते हैं बाकि इसकी पूरी मैं इतिहाश पढ़ाई है यह लड़ने पर दुर्गिस के जाते हैं एक दिन में एक अच्छा खत्म पूरा खतम छा की पूरी पौल्टी खतम अगर आप साथ देंगे इस तरह करके हम पूरी कंप्लेटली आपके लिए श्रीज लेकर आजाएंगे अगर आप सपोर्ट करेंगे लोगों तक पहुचाएंगे मदद करेंगे दूसरों की भी और अपनी भी तो हम आपके लिए से लेकर आएंगे कि मेरी दौरा क्लासे निसुल करेंगी देशित में राज्टिति में उससे के साथ आप कहीं नोट्स जो होगा उससे भी पढ़ लेंगे उससे भी कम स्वें में बहतर त्यारी कर पाएंगे अगर हम बात करें नागरि समाजिक लिए तो यह कच्छा आठ के नागरिस्तास्त के अध्याएं आठ अध्याएं निवी निया चैप्टर्स हैं और ओल्ड में चैप्टर्स कुछ बढ़ जाते हैं तो चैप्टर्स की विनोट्स इलनी दुरगेश के आप पर हैं वैसे आप प्ले स्टोर से या इलनी आगे में बात करूब भगोल की में बात करूब भगोल हैं जिसमें संसाधन पढ़ना है भूमी मिर्दाजल प्राकितिक बनश्पति वनिचु शंसाधन क्रिशी उद्योग मानो शंसाधन क्योवल पांच अध्याएं हैं निवेंस्याटी में अगर हम बात करते इतिहास की ऐसे कब और कहा ब्यापार से सामराज तक कंपनी की सथापित होती है ग्रामिट शेत्र प्रशासन चलाना अधिवासी दीकू एक स्वड़ यूग की कल्पना जब जनता भगावत करती अठा सथावन उसके बाद देशी जनता की सब बनाना राष्ट को सिच्छित करना महिला सब्सक्राइब जातियों शुधार राष्ट्री आंदोलन का संगट सब्सक्राइब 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 तो यह जो था यहां पर हम लोगों ने 6-8 तक की जो इत्याहाश भूगुर्ण नागरिसाथ की सेशन था वह देख लिया यह आपको पूरीता से पढ़ना जिसका नाम होता है अरशात्र तब यहां पर अगर हम देखें तो समझे भिज्यान की स्रीज में अब आपको अगर हम नागरिसाथ की बात करें तो यहां पर अध्याव के शंक्या है कितने अध्याइव को मिलें पाच अध्याव आपको पढ़ने पढ़ेंगे किसके लिए यह जो नाग्रिश साथ यह कच्छा नौ कि अगर हम बात करें तो कच्छा नौ में क्या क्या है लोगतंत्र क्यों सविधान निर्मा चुनावी राज नीती संस्थाओं का काम काज लोगतंत्रिक अधिकार अब अर्शास्त की बात करतें जो अर्शास्त्र है यह 9-10-11-12 में हो कहां कहां से आ रहा है आगे मिलेगा कि यह धनका विज्ञान के वाल इसका पूरा पैसे से लेकिन कहानी में पूरी कहानी में पूरी थेरी और फॉट्स छिपे हुए हैं जो आप पड़ सकते हैं और नहीं तो आप कम समय में नोट्स के लिए भी मदद कर सकते हैं अब यहां संसाधन के रूप में लोग कैसे चोटे से मुमें बडा बडा कवर खाते हैं तो यह वताया गया की संसाधन के रोप में लोग पार्लंपूर गाओं के कहानी अर्शास्त्र में दो अध्या हो गया तीसरा हो गया निर्धनता एक चनोती है भात में खादिश रख्षा तो चारत द्याय के अच्छनों के चद्या पढ़ने है निवाल इंसेटी में इनसेटी का सेल बढ़ जाता है इतिहास में फ्रांसी सी क्रांती रोप समाजवाद रोसी क्रांती नाजीवाद और हिटलर का उदय वन्य समाज और उपनेवेश वाद आधनी विसमें चरवा है तो कच्छनों की यह समझी विग्यान अब भाई भी पिस्टी का लेवाल आप तो जानते ही है कहां से कभ उठाके पूस्ट दे अब यहां से फिर से आपके सामने नागरिक सास्त्र आ गया है अब यहां पर देखिए नागरिक सास्त की बात करो कि यह कच्छा दस की सिरीजें यह कच्छा दस यह दस के से सन है इसमें कर हम नागरिक सास्त की बात करें सत्ता की साध्यदारी शंगवाद जाती धर्म और लांगिक मशले राजनीतिक दल और लोग तंत्र के परिणा तो यह पांच अध्याय पढ़ने है कच्छा दस की नसीयाटी नागरि अधिका अभुक्ता अधिकर भगोल की तरव अगर हम बढ़ें तो यह अध्याय पढ़ने उनके संक्या साथ है शंसाधन योग विकास वन योवन जिव संसाधन जल संसाधन क्रिसी खनी तता उर्जा शंसाधन विनिनमाडवत द्योग राष्टिय दिवस्ता की जीमन रेख अगर हम बात ही दिहास ही करें तो यहां पर आपको यूरोप में राष्टवाद का उदय भारत में राष्टवाद भूमंडली कित मिश्व का बनना पदोगी करण का यूग मदर संस्किती और आधनिक दुनिया तो यह आपको द्यान से चाहें तो कच्छा दस की NCIT की लेशन है इसकी सौट कर सकते हैं ताकि आपको सेलबस के दौरान पढ़ने में काफी अशानी हो सकती है बाकि इससे जुड़ा हुआ कोई सवाल है इस वीडियो सेशन में कॉमेंट करके आप पोसकते हैं और हम कोसिस करेंगे आपके सभी प्रशनों का जवाब देने के तो हम लोगों ने यहां पे पूरा सेशन में देख लिया अगर आप इस सेसन को पढ़ते हैं से अठीके तो यहां से इसके त्यारी होब आए लेकिन इसका पैटन है थोड़ा सा लग है जो नाम ही काफी है तो इसका जो लेवल थोड़ा सा हाड होगा इसलिए इसकी नोर्स आपको अलग पढ़नी होगी यह सेसन अलग पढ़ना होगा कुछ चीज़ आपको कॉमन मिल लाएंगी जैसे इतिहास भगोल नारी साथ असाथ जो कॉमन चीज़े हैं वह आपको दोनों में मिल लाएंगी तो असस्टी से त्यारी कर रहे हैं उनके लिए यह पोर्शन तो आसा मैंना होता है और वह आउट-फसलब सवाल पुषत है तो आप असे प्रश्णों की भास आपके सौवघ में आती है कि जो पूछ पूछ रहा है वह क्या कहना चाहता है या क्या पूछ रहा है नसीट से दूसरा फादा ही हो गा कि आपको सब्दों की पकड़ मजबूत हो जा जाल। आपको मेहनत करना उश-के साथ आपकी मेहनत के साथ साथ आपकी सबसे बड़ी काम आपकी आने वाली है भाग एका भी साथ देना हुथ जरूरूर तो भाग भी आपका साथ देगा तो आपके सफलता की बहुत करीब और नजदीक हो जाएगी फिलाल इस वीडियो को शेयर करिएगा और हाँ इसकी पूरी नोट्स इलानिवित दुर्गेश पर मेरी इनिसुल क्लासेज आपके लाती है हम आपके माराथन क्लास लेकर आ रहे है अठार से 20 घंटे की क्लास में स्तंपूर भोगोल आपको समाप्त कर दिया जाएगा जहां पर 20 भोगोल भारत का भोगोल उनके प्रश्टों के साथ साथ अगरा आप ब्याक्ख्या आपने पढ़े लिया वीडियो की दोबार देख लिया उससे जुड़ा हुआ कोई सवाल परिच्छा में अब आसानी से कर लेंगे तो कितने इससे साती हैं जो जुड़ना चाहते हैं इसलिए पर आपको बेढ़े जो इस नंबर पर अपना नाम और जिरा लिक कर अगर आप भेज देंगे तो वाट्शेप ग्रूप में जुड़े रहेंगे जहां से आपको हर सवा वो आपको मिल लेगी class की PDF नोर्स यह आपको मिलती रहेगी बाकी चाहिज आपको टेलीग्राम की माध्यम से रहती हैं बाकी नोर्स के लिए अगर आपको लगता है यह लगने पर दुर्गेश की नोर्स की आपको जुरत पड़ेगी ताप इसे लेकर आपनी तयारी को बहतर क कम है आपको अपने से मेनद करना पड़ेगा किसी के बच को जादो छड़ी नहीं घुमाद एक पर सबसे पहले ही धान देना होगा कि खुद पर भरोसा रखना होगा नोर्स पर आप फोकस कर पाएंगे तो सफलता के लिए काफी करीब पहुँच पाएंगे और कि वह रिव